नमस्कार दोस्तों, बजट 2023 से किसी बिजनस्मेन को क्या benefit हुआ in terms of income tax, ये एक important aspect मैं इस छोटी सी वीडियो के थुरू आपके समख्ष रखने जा रहा हूं, तो I hope यदि आप एक बिजनस्मेन है, व्यापारी है, चाहे आप trader है, चाहे आप manufacturer है, आपको इस वीडियो से taxation aspect में क्या changes किये हैं, जो आपके लिए relevant हो सकते हैं, जानने में मदद मिलेगे. दोस्तों, सबसे पहला point, जो कि बहुत important है, कि एक बिजनस्मेन के perspective से, जो कि individual है, हिंदू undivided family है, या जो कि एक normal partnership firm है, LLP नहीं है, उनके लिए इस budget के तुरू, मानिय वित्यबंतरी महोदया ने section 44 AD की limit में change करना प्रस्तावित किया. अब यह 44 AD की limit क्या है, कि यदि मान लीजे कोई व्यक्ति जो trader है, या manufacturer है, या कोई service provider है, जो कि professional नहीं है, और जो कि applying, hiring, leasing of goods carriages से related काम नहीं करते हैं, उनके case में, यदि उनकी gross receipt दो करोड रुपे तक भी है, तो वो अपने check से आए, या सीधे bank में आए transactions पर 6% margin, और यद यदि उन्हें cash कोई particular receipt आती है, तो 8% margin दिखा करके अपना एक profit declare कर सकते हैं, गौर्मन ने ये कहा, कि हम आपकी limit अब इस 2 करोड से बढ़ा करके 3 करोड करने जा रहे हैं, यानि further 1 करोड का और enhancement दे रहे हैं, इसे benefit क्या होगा जरा समझे, कि मैं ये मानता हूं, जिनका 3 रुपे तक के turnover पर भी उनको एक national 6%, 8% minimum या उससे जादा जो उनको उप्युक्त लगे, वो margin offer करने का benefit मिल रहा है, तो this is a kind of age in doing business, कि सरकार उने age of doing business प्रदान कर रही है, कि आप business करिए, हम आपके cases में, assessments में आपको एक तरीके से कोई परिशानी नहीं होगी, क्योंकि आप करोड की limit तीन करोड जब जा रही है, तो उस पर एक condition एक rider लगाया, क्या बोला, कि ऐसे व्यापार, ऐसे बिजनसमेन ही तीन करोड की इस enhanced limit का benefit ले सकते हैं, जिनकी cash receipt, total receipt के 5% से जादा ना हो, यानि 5% तक हो, तो यदि मान लेजे, तीन करोड का 5% हुआ सर्थ 15 रहा, यद करोड असी लाग का 5% हुआ सर्थ 14 रहा, सपोस उनके पास में 20 रुपीस, total gross receipt में cash हा रहा है, then such person would not be available to claim the benefit of section 44 AD, फिर उनको actual basis पर अपना profit loss offer करना पड़ेगा, लेकिन यदि इनी सज़न के पास में cash receipt के वल 10 लाग की होती, तो वो 2 करोड असी लाग पर minimum 6% अपने non-cash transaction प 8% margin बता करके minimum इससे जदा भी वो चाहे, यदि उन्होंने कमाया है तो वो बता करके निकल सकते हैं, तो एक तरीके से बिजनस्मेन को 44 AD की जो रेजीम है, जिसे हम simplified tax regime बोलते है, presumptive taxation की, उसका scope यहाँ पर इस budget के तुरूप बढ़ाया गया है, अब बात करता हूं दोस्तो दूसरे important benefit की, जो की MSME industry के perspective से मिल रहा है, कि government ने पहली बार मेरी opinion में ऐसा किया है, कि अब तक सरकार employee dues के प्रती सतर करहती थी, bank को NBFCs के due के प्रती सतर करहती थी, और यह कहती थी section 43B में कि जब तक आपने इन विक्तियों के payment को वास्त्विक रूप से नहीं कर दिया, त supplier है आपका, MSME service provider है, और आपने उनका payment as per MSME act नहीं किया, तो जब तक आप उनका वुक्तान नहीं करेंगे, तब तक आपको deduction उस खर्चे का नहीं मिलेगा, तो यदि मान लिजे मैं एक MSME supplier हूँ, मैंने किसी को 10 लाग की supply करी, और उस व्यक्ति ने मुझे payment नहीं किया, किसी सामने वाला जब अपना profit and loss account बनाएगा, तो उसमें वो 10 लाग खर्चा जरूर दिखाएगा, लेकिन income tax purposes से उन्हें इस 10 लाग के खर्चे का deduction नहीं मिलेगा, इसका impact क्या होगा दोस्तों, इसका impact यह होगा, कि यदि वो person जिसने payment नहीं किया, वो 30% slab में है, तो 10 लाग का ख होगा, कि MSME industry के प्रती, यह माहल बनाना बहुत जरूरी है, कि यदि MSME supplier of service है, यह supplier of goods है, तो उनको as per MSME act payment किया जा सके, इस अंदर में दोस्तों, section 43B में प्रावधान किये गए हैं, कि MSME industry को यदि आपने सही समय पर भुक्तान नहीं किया, तो जब आप भुक्तान करेंगे उसी समय आपको deduction मिलेगा, नहीं तो दूसरे year में, जिस year में जब आप भुक्तान करेंगे, उस year में deduction मिलेगा, जब आपने उस खर्चे को book किया है, उस year में deduction नहीं मिलेगा, तो ये भी एक important business man's related aspect, इस budget के तुरू मैंने आपके सामने रखा, दोस्तों इन दो benefits के अलावा एक तीसरा benefit आपके समक्ष last में ये भी रख सकता हूँ, कि जब भारत सरकार ही कह रही है कि 7 लाग रुपे तक की total income पर आपको कोई tax नहीं देना new regime पर, तो ऐसी परिस्टती में एक business man के लिए भी ये अच्छी बात है जानने की, कि यदि किसी business businessman का business और अन्य आय के स्रोथ से मिलाकर के आय साथ लाग तक है, तो उन्हें भारत सरकार अगले वित्तवर्श 23 चोईस की income के लिए tax नहीं करेगी, तो ये कुछ benefits जो मुझे लगे, एक businessman के लिए जानने जरूरी है, इस budget 2023 से जुड़े, मैंने आपके समक्ष रगे, यदि कुछ queries हो, तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मेरे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद, जैए!